हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय का बीए फर्स्ट ईयर का सिंगल सब्जेक्ट का यहाँ पर examination form भरना सीखेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को पूरा देखिएगा। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक भी दीजिएगा, इससे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको डीडीयू के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ क्लिक करते ही आप यहाँ पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। ये डीडीयू का ऑफिशियल वेबसाइट है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है। नीचे की तरफ आते ही आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन कैंपस का एक आइकन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक और नया पेज ओपन हो जाएगा। फिर आपको सातवें नंबर पर जो आइकन मिलेगा examination form BA single subject first year, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक और नया पेज ओपन हो जाएगा। ये जो पेज है ये फॉर्म का पेज है, आपको इसमें डिटेल्स भरना है। तो यहाँ पर जो पहला है स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन इन सेशन, आपको इसमें कोई भी छेड़खानी नहीं करना है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन में आना है, इसमें आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है। फिर name, mother's name, category select करना है, नेशनैलिटी सिलेक्ट करना है, एन ए डी I D अगर आपके पास है तो उसका नंबर, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर यहाँ पर अपना डी ओ बी, फिर फादर्स नेम, अपना जेंडर सिलेक्ट कीजिए। अगर आपका आप सब कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर आप यहाँ से क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं, अन्यथा नन रहने देंगे। फिर यहाँ पर रिलीजन सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप यस करेंगे, अन्यथा नो रहने देंगे। फिर आपको यहाँ पर एकेडमिक डिटेल्स में आना है। इसमें आपको मीडियम में सिलेक्ट करना है कि आप किस मीडियम से एग्जाम देना चाहेंगे, तो यहाँ पर मीडियम सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर ट्वेल्थ का, यहाँ पर आपको रोल नंबर, पासिंग ईयर, कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन किया है, टोटल मार्क्स का पेपर कितना होता है, फिर अपना बोर्ड का नेम, फिर यहाँ पे, यहाँ पे कोई नहीं, पास यहाँ पे पहले से रहेगा। फिर यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट में आपको अपना रोल नंबर, फिर यहाँ पर पासिंग ईयर, मार्क, मार्क कितना आपने पाया है, टोटल मार्क्स का कितना पेपर होता है, फिर यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी, फिर यहाँ पर पास में वैसे ही रहने देंगे। फिर यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आएंगे, अपना मोबाइल नंबर, और फिर यहाँ पर एड्रेस, अपना फुल एड्रेस यहाँ पर भरेंगे। फिर नीचे अपना पिन कोड, फिर यहाँ पर स्टेट सिलेक्ट करेंगे, फिर आपका डिस्ट्रिक्ट, फिर नीचे आना है, यहाँ पर आपको अपना इमेज सेलेक्ट करना है जो कि पचास के बी से कम होना चाहिए। तो यहाँ पर अपना इमेज, फिर यहाँ पर अपना सिग्नेचर, एक, अ, ब्लैंक पेज पे अपना सिग्नेचर करके उसका भी फ़ोटो अपलोड करना है, उसका भी साइज पचास के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
फिर अपलोड करने के बाद यहाँ पर अपना सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लेना है। जो भी सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करते ही आप पेमेंट गेटवे पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। रीडायरेक्ट होते ही अपना पेमेंट करेंगे और जो भी नेक्स्ट प्रोसेस होगा रिसिप्ट डाउनलोड करना वो करेंगे। उसके बाद आप ले जाके यूनिवर्सिटी कैंपस में जमा करेंगे। तो ये रहा फुल इन्फॉर्मेशन, आपको कैसे फॉर्म भरना है, कैसे फ़ी पेमेंट करना है। फ़ी पेमेंट करने में आपको जो ऑप्शन मिलेगा वो मिलेगा debit card, credit card, net banking और वॉलेट का भी मोड मिल सकता है। तो आप उससे अपना पेमेंट करेंगे, उसका रिसिप्ट लेके, और जो भी यूनिवर्सिटी में जमा करना है आप ले जाके जमा कर सकते हैं। तो ये रहा फुल प्रोसेस कि कैसे फॉर्म फिल किया जाता है सिंगल सब्जेक्ट का, वो भी बीए का फर्स्ट ईयर का। तो मेरे हिसाब से वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट दीजिए। धन्यवाद।